आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं microsoft excel के अंदर हम कुछ बेसिक formulas को कैसे यूज़ कर सकते हैं, कोई भी फॉर्मूला हम कैसे बना सकते हैं और कैसे किसी भी फॉर्मूले को हम चेक कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। अब यहाँ पे हमें excel की शीट में कुछ वैल्यूज़ दी गई है, इन्हीं वैल्यूज़ के साथ हम कुछ फॉर्मूला यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जो फॉर्मूला यूज़ में लेने वाले हैं वो लेने वाले हैं हम सम का फॉर्मूला। सम का फॉर्मूला हमारा जोड़ने के काम आता है। तो जितनी भी ये वैल्यूज़ है उन सबका टोटल करके हमें बता देगा कि इसका टोटल कितना होगा। तो उस फॉर्मूला का यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे राइट साइड में जाते हैं तो हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऑटो सम। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ऑटो सम। तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर की तरफ हमें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है सम। सम का मतलब होता है जोड़ना, उन सबका सम करके बता देगा। अब जैसे हमने उस फॉर्मूला पे क्लिक किया है तो यहाँ पे फॉर्मूला हमारे सामने शो हो चुका है सम, और उसी के साथ ही एक रेंज सेलेक्ट कर रहा है। इस रेंज का मतलब है कि अभी ये फॉर्मूला इन इन वैल्यूज़ को कैलकुलेट कर रहा है। अगर हम चाहते हैं कि यही वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, इन्हीं वैल्यूज़ का हमें रिजल्ट चाहिए, तो हम यहाँ पे एंटर की प्रेस कर देंगे। तो अभी हम चाहते हैं कि हमें यहाँ से लेकर नीचे तक वैल्यू चाहिए, तो इन वैल्यूज़ को हम माउस की सहायता से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम इन वैल्यूज़ को सेलेक्ट करते हैं तो हम देखेंगे कि ये एक रेंज से इस वैल्यूज़ को सेलेक्ट करके बता रहा है। तो हमें यहाँ पे फॉर्मूला बता रहा है sum B two colon B ten. तो इसका मतलब होता है बी टू से लेके बी टेन तक ये सारी वैल्यूज़ को ऐड कर देगा। तो हम यहाँ पे एंटर की प्रेस करते हैं। जैसे हम एंटर की प्रेस करते हैं तो यहाँ पे हमारे सामने रिजल्ट शो कर रहा है पाँच हज़ार आठ सौ पिचहत्तर। तो यहाँ पे हमें रिजल्ट शो हो चुका है और यहाँ पे हमारी होती है फॉर्मूला बार। तो यहाँ पे ये फॉर्मूला हमारा शो कर रहा है। अब हम इस वैल्यू को चेक करना चाहते हैं कि इस फॉर्मूला से जो वैल्यू आई है क्या वो सही है या गलत है। तो हम यहाँ से जिस भी वैल्यूज़ को हमने ऐड किया उन सबको एक बार वापस सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाते हैं। अब यहाँ पे हमें तो यहाँ पे सम हमें दिखाई दे रहा है पाँच हज़ार आठ सौ पिचहत्तर और जैसा कि हम ऊपर की तरफ देख पा रहे हैं यहाँ पे भी हमें रिजल्ट दिखाई दे रहा है पाँच हज़ार आठ सौ पिचहत्तर। इसका मतलब ये रिजल्ट बिल्कुल सही है। तो यहाँ से हम इस तरीके से इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं कि ये जो हमारा रिजल्ट आ रहा है वो सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। उसके बाद हम और फॉर्मूला यूज़ करने वाले हैं। तो ये हमारा एक तरह से सम का फॉर्मूला हो गया। तो हम यहाँ पे आगे टाइप कर देते सम ताकि हमको समझने में आसानी रहे। आगे हम बात करने वाले हैं एवरेज के फॉर्मूले की। तो हम यहाँ पे टाइप कर देते एवरेज और उसके बाद यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाने वाले हैं। तो अगेन फॉर्मूला लगाने के लिए हमें यहाँ पे ऑटो सम ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे जो एरो दिखाई दे रहा है वहाँ हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे हमें दूसरा ऑप्शन दिखाई दे रहा है एवरेज। तो यहाँ पे हम एवरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हमने एवरेज ऑप्शन पे क्लिक किया, इसके जस्ट ऊपर वाले सेल की ये रेंज सेलेक्ट कर रहा है। जबकि हमें एवरेज इन वैल्यूज़ का निकालना है तो इन वैल्यूज़ को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे शो कर देगा, जैसा कि हमें सम के अंदर शो कर रहा था बी टू से बी टेन। यहाँ पे हम एंटर की प्रेस करते हैं। तो जैसे हम एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने एवरेज शो कर देगा।
इसको भी हम क्रॉस चेक करना चाहते हैं तो अगेन हम इस वैल्यू को सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पे नीचे की तरफ जाके देखते हैं तो यहाँ पे हमें शो कर रहा है एवरेज 652.77 और जैसा कि हम यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे भी हमें रिजल्ट शो कर रहा है 652.77। इसका मतलब ये भी रिजल्ट हमारा बिल्कुल सही शो कर रहा है। उसके बाद अगला फॉर्मूला हम लगाने वाले हैं यहाँ पे काउंट का। तो यहाँ पे हम काउंट टाइप कर लेते हैं समझने के लिए कि हम यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगा रहे हैं। अब हमें फॉर्मूला लगाने के लिए अगेन यहीं पे ऑटो सम ऑप्शन पे जाना होगा। यहाँ पे हम काउंट नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम काउंट नंबर ऑप्शन पे क्लिक करते हैं अगेन हमारे पास यहाँ पे रेंज ऊपर वाली सेलेक्ट करके बता रहा है, जबकि हमें किन वैल्यूज़ को काउंट कराना है तो वो वैल्यू हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगेन हमने कौन सी रेंज सेलेक्ट की है वो हमें यहाँ पे शो कर रहा है बी टू से बी टेन तक हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। उसके बाद हम यहाँ पे एंटर की प्रेस करते हैं। तो जैसे हम एंटर की प्रेस करते हैं तो यहाँ पे रिजल्ट हमारे सामने शो कर रहा है नाइन। तो अब हम इसको चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से लेके यहाँ तक जितनी भी वैल्यूज है इनको हम काउंट करते हैं। ये हो गई हमारी one two three four five six seven eight nine और यहाँ पे भी हमें शो कर रहा है नाइन। इसका मतलब ये भी फॉर्मूला हमारा बिल्कुल सही है। उसके बाद आगे हम फॉर्मूला यूज लेने वाले हैं मैक्सिमम वैल्यूज। मैक्सिमम का मतलब होता है सबसे बड़ी संख्या। अब मान लीजिए कि आपके पास बहुत बड़ा डेटा है, उस डेटा में से आपको पता लगाना है कि इसमें सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी आ रही है, तो आपको एक एक वैल्यूज को चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे 600, यहाँ पे 850, उसके बाद 600। तो हम एक तरह से भूल जाते हैं कि हमने पहले कौन सी वैल्यू देखी थी बड़ी। तो उसके लिए हम इस फॉर्मूला की मदद से बहुत ही आसानी से इस कार्य को कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, अगेन यहाँ पे ऑटो सम ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे हम देखेंगे कि यहाँ पे हमें ऑप्शन मिल रहा है एक मैक्स। तो ये जो फॉर्मूला है मैक्स, इस पे हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे हम क्लिक करते हैं अगेन हमें रेंज सेलेक्ट करके बताना है कि किन किन वैल्यूज में से हमें मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। तो हम यहाँ पे रेंज सेलेक्ट कर लेते हैं। इस रेंज को हमने सेलेक्ट कर लिया है और उसके बाद हम यहाँ पे एंटर की प्रेस करते हैं। तो जैसे हम एंटर की प्रेस करते हैं तो यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू हमारे सामने शो कर रहा है 950। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि सबसे बड़ी जो वैल्यू आ रही है वो हमारी 950 आ रही है, 950 आ रही है, जो कि ये है। तो इसने एक ही बार में ये रिजल्ट हमें शो कर दिया है। केवल एक छोटे से फॉर्मूले से हम बहुत ही बड़ा टास्क बहुत ही कम टाइम में पूरा कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे निकालने वाले हैं मिनिमम वैल्यू, मतलब सबसे छोटी संख्या। तो इन वैल्यूज में जो सबसे छोटी वैल्यू है वो हम यहाँ पे शो करना चाहते हैं। तो अगेन उसके लिए हम यहाँ पे ऑटो सम ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे हम देखेंगे हमें ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे मिन। तो यहाँ पे हम मिन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे मिन ऑप्शन पे क्लिक करते हैं अगेन हमें रेंज सेलेक्ट करके बतानी है। तो ये रेंज वैल्यूज हमने सेलेक्ट करके बता दी। उसके बाद हम यहाँ पे एंटर की प्रेस करते हैं। तो जैसे हम एंटर की प्रेस करते हैं तो हम देखेंगे कि यहाँ पे हमें रिजल्ट शो कर रहा है 400। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि सबसे छोटी जो वैल्यू आ रही होगी वो आ रही है यहाँ पे 400, तो वो हमें यहाँ पे शो कर रहा है। अगर हम यहाँ पे कुछ चेंजेस कर देते हैं, इस 400 की जगह या इस 600 की जगह हमने यहाँ पे वैल्यू लिख दी 200, 200। और जैसे हम साइड में क्लिक करेंगे या एंटर की प्रेस करेंगे तो ये सारी वैल्यूज़ हमारी चेंज हो जाएगी। यहाँ पे जैसे हम साइड में क्लिक करते हैं तो हम देखेंगे यहाँ पे सबसे छोटी वैल्यू हमारी 200 हो चुकी है। उसी के साथ हमारा सम भी चेंज हो चुका है, एवरेज भी चेंज हो चुका है, काउंट में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है क्योंकि वैल्यूज़ वो पूरी नौ ही है हमारे पास, और मैक्सिमम वैल्यू में भी कोई भी चेंज नहीं हुआ है क्योंकि मैक्सिमम हमारी सबसे बड़ी 950 ही है। तो यहाँ पे केवल सम और एवरेज के अंदर हमारा चेंज हुआ है और ये मिनिमम वैल्यू हमारी 200 आ चुकी है। अगला फॉर्मूला हम देखने वाले हैं लेंथ। तो इस फॉर्मूला को हम खुद से बनाने वाले हैं, खुद टाइप करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम इक्वल टाइप करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे लिखते हैं लेन, एल ई एन। जैसे हम एल ई एन टाइप करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने एक फंक्शन शो कर देगा। उसके बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट ओपन करते हैं और उसके बाद यहाँ पे हमें टेक्स्ट टाइप करना है। तो वो टेक्स्ट हमने यहाँ पे ले लिया है नमन नाम से, तो यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे एंटर की प्रेस करते हैं तो यहाँ पे हमें रिजल्ट शो कर रहा है पाँच। तो ये पाँच कैसे आया वो मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे हमने यहाँ पे लिखा लेन, उसके बाद हमने इस वैल्यू को सेलेक्ट किया था, तो ये इस वैल्यू में कितने कैरेक्टर, तो ये जो नाम है नमन, इसके अंदर हमारे कितने कैरेक्टर्स है वो हमें काउंट करके यहाँ पे शो कर रहा है। तो नमन के अंदर हमारा आ रहा है one two three four five, total पाँच कैरेक्टर हमें शो कर रहा है। तो यहाँ पे रिजल्ट हमें शो कर रहा है पाँच। तो लेंथ से एक तरह से ये होता है कि जो भी टेक्स्ट हमने टाइप किया है उसकी लेंथ कितनी है वो हमें काउंट करके यहाँ पे बता देगा। अब हम देखना चाहते हैं कि हमने कौन से कौन से फॉर्मूला लगाए, तो हम जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे हमें फॉर्मूला बार में यहाँ शो कर देगा कि यहाँ हमने कौन सा फॉर्मूला यूज़ किया हुआ है। अगर हम चाहते कि सभी फॉर्मूला यहीं पे शो कर दे, यहीं पे हम देखना चाहते हैं कि सारे फॉर्मूला एक साथ शो कर दे कि हमने कौन से कौन से फॉर्मूला यूज़ किए। उसके बाद यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलेगा शो फॉर्मूला। तो जैसे हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हम देखेंगे कि वो सारे फॉर्मूलाज हमें यहाँ पे शो हो चुके हैं, पर वो रिजल्ट हमें शो नहीं हो रहा है। और अगर वापस हम उन रिजल्ट को देखना चाहते हैं कि इन formulas का रिजल्ट क्या रहा है, तो उसके लिए हम वापस शो फॉर्मूला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम शो फॉर्मूला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो वापस हमारे पास यहाँ पे रिजल्ट शो कर देगा। तो ये कुछ बेसिक formulas हमने डिस्कस किए थे। इसी टॉपिक पे आपको और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में हमें यस लिखें और वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर।